मैं doctor Gulab Chand Meena, associate professor, government PG college Bandikui. आज हम पढ़ेंगे प्रतिनिधित्व के सिद्धांत। एक बार जॉन स्टुअर्ट मिल ने कहा था कि लोकतंत्र मानवीय समानता को स्वयं सिद्ध मान लेता है और राजनीतिक समानता तभी आ सकती है जब नागरिकों को मताधिकार दिया जाए। सरकार के कानून और नीतियों से सब संबंधित होते हैं और जिस बात का प्रभाव सब पर पड़ता है उसका निर्णय सबके द्वारा ही होना चाहिए। ये स्टुअर्ट मिल ने कहा था। देखेंगे प्रतिनिधि प्रणाली की आवश्यकता क्या है। आधुनिक काल विश्व के अधिकांश राज्यों द्वारा प्रजातंत्रात्मक शासन व्यवस्था को अपनाया गया और प्रजातंत्रात्मक शासन के दो प्रकार होते हैं, एक प्रत्यक्ष प्रजातंत्र और दूसरा अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र में जनता प्रत्यक्ष रूप से शासन भाग लेती है और शासन के इस रूप को सबसे अधिक श्रेष्ठ कहा जाता है। लेकिन वर्तमान समय के क्षेत्र और जनसंख्या की दृष्टि से विशाल राज्यों में शासन का रूप ये व्यवहारिक नहीं रहा और अब वर्तमान समय में अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी या प्रतिनिधात्मक प्रजातंत्र प्रजातंत्र प्रजातांत्रिक शासन का एकमात्र व्यवहारिक रूप है। इस व्यवस्था में सामान्य जनता प्रतिनिधि चुनती है और ये प्रतिनिधि शासन का संचालन करते हैं। प्रतिनिधियों को चुनने के इस अधिकार को ही सामान्यतः निर्वाचन का अधिकार कहा जाता है। निर्वाचन के इस अधिकार को प्रजातंत्र का आधार कहा जा सकता है, प्राण कहा जा सकता है, क्योंकि यदि सामान्य जनता अपने इस अधिकार का सही रूप में प्रयोग करती है तो एक श्रेष्ठ सरकार का निर्माण होता है और नागरिकों को उत्थान संभव हो सकता है, अन्यथा संपूर्ण व्यवस्था ही दूषित हो जाती है। निसंदेह रूप से वर्तमान समय के इस प्रतिनिधात्मक शासन में प्रतिनिधित्व, निर्वाचन और निर्वाचन प्रक्रिया बहुत अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न हो गए। वस्तुतः यही वो आधार है जिन पर प्रजातंत्र का संपूर्ण भवन खड़ा होता है। निर्वाचन पद्धति सामान्यतः दो प्रकार की होती है, एक डायरेक्ट डेमोक्रेसी, दूसरा प्रत्यक्ष निर्वाचन, दूसरा अप्रत्यक्ष निर्वाचन, इनडायरेक्ट इलेक्शन। प्रत्यक्ष निर्वाचन उसे कहते हैं यदि निर्वाचक प्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधि निर्वाचित करे तो उसे प्रत्यक्ष निर्वाचन कहा जाता है और ये बिल्कुल सरल विधि है। इसके अंतर्गत प्रत्येक मतदाता निर्वाचन स्थान पर विभिन्न उम्मीदवारों में से किसी एक उम्मीदवार के पक्ष में मतदान करता है और जिस उम्मीदवार को सर्वाधिक मत प्राप्त होते हैं उसे विजय घोषित कर दिया जाता है। Bharat, England, America, Canada, Switzerland आदि देशों में व्यवस्थापिका के प्रथम सदन के निर्माण हेतु यही पद्धति अपनाई गई।
अप्रत्यक्ष निर्वाचन उसे कहते हैं जब सामान्य मतदाता एक ऐसे निर्वाचक मंडल का चुनाव करते हैं जो प्रतिनिधियों का चुनाव करता है। तो ऐसी पद्धति को अप्रत्यक्ष पद्धति कहा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति और भारत के राष्ट्रपति दोनों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है, क्योंकि सामान्य मतदाता निर्वाचक मंडल का निर्वाचन करता है और ये निर्वाचक मंडल राष्ट्रपति का चुनाव करता है। भारत, सोवियत संघ और फ्रांस के द्वितीय सदनों में सदस्यों का निर्वाचन भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है। प्रत्यक्ष निर्वाचन के क्या गुण हैं? पहला देखेंगे, प्रजातंत्र, प्रजातंत्रात्मक धारणा के अनुकूल है। ये जनता को प्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधि निर्वाचित करने का अवसर देती है। और स्वाभाविक रूप से पद्धति प्रजातंत्री व्यवस्था के अनुकूल है। दूसरा, मतदाता और प्रतिनिधि के मध्य संपर्क। इस पद्धति में जनता अपने प्रतिनिधि को प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन, निर्वाचित करती है और जनता उसके प्रतिनिधि के बीच संपर्क बना रहता है और दोनों एक दूसरे की भावनाओं से परिचित रहते हैं। जनता अपने प्रतिनिधियों के कार्य पर निगरानी और नियंत्रण भी रख लेती है। तीसरी, राजनीतिक शिक्षा। जब जनता अपने प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष रूप से चुनती है तो विभिन्न दल और उसके उम्मीदवार अपनी नीति और कार्यक्रम जनता के सामने रखते हैं, जिससे जनता को बड़ी भारी राजनीतिक शिक्षा मिलती है और वह राजनीतिक जागरूकता की भावना का उदय होता है। इससे सामान्य जनता को अपने अधिकार कर्तव्यों का अधिक अच्छे प्रकार से ज्ञान भी हो जाता है। प्रत्यक्ष निर्वाचन के दोष। सामान्यतः निर्वाचक का मत त्रुटिपूर्ण है। आलोचकों का कहना है कि जनता में अपने मत का उचित प्रयोग करने की क्षमता नहीं होती और मतदाता अधिक योग्य और शिक्षित न होने के कारण नेताओं के झूठे प्रचार और जोशीले भाषणों के प्रभाव में बह जाते हैं और निकम्मे, स्वार्थी और चालाक उम्मीदवारों को चुन लेते हैं। दूसरा दूसरा जो बड़ा दोष है, सार्वजनिक शिक्षा का तर्क। प्रत्यक्ष निर्वाचन के अंतर्गत किया जाने वाला निर्वाचन अभियान शिक्षा अभियान नहीं होता, अब ये तो निंदा, कलंक, झूठ का अभियान होता है। चुनाव में उम्मीदवारों उनकी नीतियों को ठीक प्रकार समझने के बजाय उनके सामने व्यक्तियों समस्याओं के विकृत चित्र प्रस्तुत किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप मतदाता गुमराह हो जाता है। बुद्धिमान व्यक्ति निर्वाचनों से दूर। प्रत्यक्ष निर्वाचन में चुनाव अभियान नैतिकता के निम्नतम स्तर पर गिर जाने के कारण बुद्धिमान और निष्कपट व्यक्ति निर्वाचन से दूर भागते हैं। जैसे उम्मीदवार के रूप में भाग नहीं आते तो देश को स्वतः स्वभावतः हानि पहुँचती। चौथी जो है, अपव्यय और अव्यवस्थाजनक। इस प्रकार चुनाव बहुत अधिक खर्चा आता है और बड़े फैसले बड़े पैमाने पर इसका प्रबंध करना होता। अधिक जोश खरोश कारण एक बार दंगे प्रसाद हो जाता। अप्रत्यक्ष निर्वाचन गुण, योग्य व्यक्तियों का निर्वाचन संभव है। सामान्यतः जनता की अपेक्षा जनता द्वारा जब प्रतिनिधियों के निर्वाचन का कार्य एक छोटे से जनसमूह पर छोड़ दिया जाए तो योग्य व्यक्तियों के निर्वाचन की आशा की जाती है। दूसरा, निर्वाचन पद्धति के दोष कम हो जाना। प्रत्यक्ष निर्वाचन निर्वाचन व्यवस्था के जो आधारभूत दोष हैं वो कम हो जाते हैं। भीड़ तंत्र की बुराई कम हो जाती है, चुनाव बहुत अधिक झूठा प्रचार नहीं फैलता। तीसरा, नव स्थापित प्रजातंत्र के लिए श्रेष्ठ। नव स्थापित प्रजातंत्र इस बात पर बहुत अधिक डर रहता है कि राजनीतिक जागरूकता का प्रभाव अभाव होने के कारण जनता योग्य व्यक्तियों को प्रतिनिधियों के रूप में निर्वाचित कर देती है। सामान्य जनता के पीछे निर्वाचक मंडल के सदस्य अधिक बुद्धिमान होने के कारण अप्रत्यक्ष निर्वाचन को अपनाकर इस प्रकार के भय को दूर किया जा सकता है और जनता का प्रजातंत्रात्मक में विश्वास जमाए रखा जा सकता है। बड़े चुनाव क्षेत्रों में लाभ बड़े चुनाव क्षेत्रों में विशेषतः अप्रत्यक्ष निर्वाचन ही श्रेष्ठ है। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति के निर्वाचन का उदाहरण किया जा सकता है। अप्रत्यक्ष निर्वाचन के दोष, पर्याप्त आलोचना नहीं है, इसने निम्नलिखित दोष बताए गए। अप्रजातंत्र, ये पद्धति पूर्णतः लोकतंत्रीय नहीं है क्योंकि इसमें मतदाता को अपने प्रतिनिधि प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करने का अधिकार नहीं होता। दूसरा है सार्वजनिक कार्य में उदासीनता। यदि जनता को प्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधि निर्वाचित करने का अधिकार है, अधिकार न हो तो संभव साधारण जनता सार्वजनिक कार्य में उदासीन हो जाए और राजनीति में केवल नाम मात्र की रुचि नाम मात्र की रुचि ले। इस प्रकार पद्धति को अपनाने पर जनता की राजनीतिक शिक्षा के अवसर भी कम हो जाएंगे। रिश्वत की आशंका। अप्रत्यक्ष निर्वाचन निर्वाचन मंडल के सदस्यों की संख्या कम होने के कारण उम्मीदवारों को उन तक पहुंचना, धन के प्रलोभन के आधार पर उन्हें अपनी ओर खींच लेना सरल हो जाता। चौथा, जनता का प्रतिनिधि से संपर्क नहीं है। अप्रत्यक्ष निर्वाचन में जनता प्रतिनिधि के बीच निर्वाचक मंडल की दीवार खड़ी होने के कारण जनता का अपने प्रतिनिधि से कोई संपर्क नहीं रहता और निर्वाचन की धारणा आधारभूत रूप से गलत हो जाती है। दल पद्धति के कोई प्रभाव नहीं है। अनुभव ये कहता है कि पद्धति को दल पद्धति को प्रभाव कम करने के बजाय उन्हें बढ़ाने का कार्य होता है। अमेरिका के राष्ट्रपति का निर्वाचन इस बात का उदाहरण है। ये चार माह का राजनीतिक व्यभिचार है।
निर्वाचन क्षेत्र प्रमुख रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र और बहुसदस्य। जब किसी राज्य को निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है, जितनी संख्या में प्रतिनिधि चुने जाने हो, प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के द्वारा अपने एक प्रतिनिधि चुना जाता है और एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र कहा जाता है। अब इसके बहुत सारे गुण हैं। निर्वाचन और प्रतिनिधि के बीच घनिष्ठ संबंध रहता है, योग्य व्यक्तियों का निर्वाचन संभव होता है, देश के प्रत्येक भाग का प्रतिनिधित्व होता है, स्थायी सरकार का निर्माण होता है, सबसे सरल पद्धति है। अब देखेंगे बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र। जब संपूर्ण राज्य अपने निर्वाचन क्षेत्र में विभाजित कर दिया जाता है तो प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में अपने प्रतिनिधि चुने जाते हैं, तो उन्हें बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं। सामान्यतः मतदाता को उतने ही मत देने का अधिकार होता है जितनी संख्या में प्रतिनिधियों का चुनाव किया जाना। एक निर्वाचन क्षेत्र में कितने प्रतिनिधि भेजे हैं इसका निश्चित क्षेत्रफल जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। इस पद्धति को साधारणतः टिकट प्रणाली भी कहा जाता है और फ्रांस में ये पद्धति राष्ट्रीय निर्वाचन के लिए 1912 में अपनाई गई, सत्ताईस में त्याग दी गई। गुण बहुत सारे हैं। श्रेष्ठ व्यक्तियों का निर्वाचन है, राज्य के हितों की उन्नति होती है, अल्पसंख्यकों को उचित प्रतिनिधित्व होता है। दोष बहुत सारे आए हैं। विभिन्न दलों की उत्पत्ति है, स्थायी सरकारें हैं, निर्वाचकों प्रतिनिधियों के बीच संबंध नहीं है, अनुत्तरदायित्व और उम्मीदवारों का व्यक्तिगत मूल्यांकन कठिन है, निर्धनों के लिए चुनाव लड़ना बड़ा कठिन है। और दोनों के निष्कर्षात्मक रूप से निसंदेह रूप से कहा जा सकता है, इन दोनों प्रकार के निर्वाचन क्षेत्रों के गुण दोष, मेरिट और डिमेरिट देखें, उनके विवेचन के आधार पर कहा जा सकता है कि एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र बहुसदस्यीय निर्वाचन से, से अधिक लाभदायक, शिक्षाप्रद और प्रजातंत्र के अनुकूल है। इसी कारण अधिकांश प्रगतिशील देशों में इसे मान्यता प्राप्त है। अब मतदान संबंधी विभिन्न चीज़ें हैं, प्रगट अथवा गुप्त मतदान भी होता है और अनिवार्य मतदान भी होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अब हम कल देखेंगे आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के बारे में, जो सबसे इम्पोर्टेंट है, कल बात करेंगे। नेक्स्ट, thanks.